hariyali_teej की आपको शुभकामनाएं। गुरुजी कहते हैं अगर इन सरल से कार्य को तीज के दिन अगर महिला हो, पुरुष हो, कुंवारी लड़की हो करती है तो सौभाग्य मिलता है, पुत्र रत्न की प्राप्ति होती है, रोग कर्ज परिवार में मुक्त होता है और सौभाग्य में वृद्धि होती है। माता रानी और महादेव से प्रार्थना है कि आपके जीवन में खूब सारी खुशियों के रंग भरे और सारे दुख दूर हो जाए, यही प्रार्थना करते हैं। कुंवारी लड़कियों को मनचाहा प्रेम मिले, यही प्रार्थना है। आप सभी के यहाँ अगर क्षेत्र में तीज का उपवास या कोई विशेष नियम नहीं लिया जाता है तो भी यह सरल से कार्य आपको करने चाहिए। पिछले साल गुरुजी की कथा हुई थी सावन से महापुराण कथा, उसमें गुरुजी ने यह श्रेष्ठ कार्य, यह श्रेष्ठ उपाय बताए थे, आपको इन्हें करना चाहिए। भाग्य चमक जाएगा, रोग कर्ज संकट पीड़ा से मुक्ति स्वतः ही हो जाएगी। कब कैसे करें इन उपायों को ध्यान से सुनिए। गुरुजी ने जो पहला कार्य बताया है ना, वह इस तरह से बनाया है। गुरुजी कहते हैं 16 श्रृंगार की सामग्री अगर दान करना आपके बस में नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, 16 श्रृंगार में से कोई एक वस्तु आपको दान जरूर करनी है तीज व्रत के दिन। गुरुजी कहते हैं तीज व्रत के दिन 16 श्रृंगार में से कोई एक वस्तु का भी अगर आप दान कर देते हैं, किसी बांस की डलिया में रखकर, अर्थात प्लास्टिक का आपको प्रयोग नहीं करना है, आपका भाग्य खुल जाता है। गुरुजी जोड़े में कहते हैं जैसे आप एक बिंदी दे सकते हैं, एक सिंदूर दे सकते हैं। कहने का अर्थ है जोड़े में आपको दान देना है किसी सुहागिन महिला को। कुंवारी लड़की भी यह कार्य कर सकती है, चूड़ी का दान कर सकते हैं, बिंदी, महावर जो भी आपके पास हो अपनी क्षमता सामर्थ्य अनुसार 16 श्रृंगार की भी कर सकते हैं। 16 श्रृंगार की ना हो तो कोई एक वस्तु 16 श्रृंगार में से आपको इस तीज व्रत के दिन दान करनी चाहिए। इससे सौभाग्य में वृद्धि होती है और अपने आप में मनचाहा प्रेम भी मिल जाता है। तो प्रथम आपको यह कार्य करना है सावन महीने की बड़ी तीज में। गुरुजी कहते हैं जब माता रानी प्रार्थना कर रही थी तब उनकी सखियों ने उन्हें सौभाग्य की निशानियां दी थी, जिससे माता रानी प्रसन्न हो उठी थी। तो आप सभी ने भी पिछले साल की कथा में श्रेष्ठ उपाय ब-, जो है सुना है तो जरूर से मुझे लिखिएगा। अब बढ़ते हैं श्रेष्ठ दूसरे उपाय की तरफ। गुरुजी कहते हैं जीवन में हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, रोग कर्ज इत्यादि में घिरे हुए हैं, तो आप सभी को यह दूसरा उपाय जरूर से करना चाहिए। जैसा कि गुरुजी कहते हैं आप सभी को सावन महीने की यह तीज के दिन जब हमारे महादेव माता पार्वती प्रसन्न होते हैं तब आपको शिवलिंग पर अपनी मनोकामना कहते हुए किसी भी पेड़ की 5 पत्तियां या अलग-अलग पेड़ों की 6 पत्तियां, 7 पत्तियां के कुल मिलाकर गुरुजी का यह वीडियो आपने सुना भी होगा जिसमें गुरुजी कहते हैं किसी भी पेड़ की 5 या 6 या 7 पत्तियां आपको शिवलिंग पर तीज व्रत के दिन जरूर से समर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से सौभाग्य में वृद्धि होती है, रोग कर्ज संकट पीड़ा से परिवार में मुक्ति मिलती है, कष्ट संकट हरते हैं और हर तरफ से परिवार में समृद्धि आती है। तो प्रथम वाला उपाय भी कर सकते हैं।
दूसरा यह वाला उपाय भी आप कर सकते हैं, लाभ आपको मिलता ही है। बढ़ते हैं तीसरे उपाय की तरफ। यह गठबंधन वाला उपाय है जो आपको करना है। जैसे कि आप सभी जानते हैं, माता पार्वती और महादेव का बहुत सुंदर मिलन इस दिन हुआ था। माँ पार्वती ने बालू की प्रतिमा फोटो बनाकर महादेव की पूजा की थी। ऐसा करने से उन्हें महादेव प्राप्त हुए थे, सौभाग्य में वृद्धि हुई थी, रोग कर्ज संकट पीड़ा से भी मुक्ति मिली थी। तो आपको क्या करना है उपाय को करने के लिए, एक पूजा की थाली ले लेनी है और आप सभी को एक कलावा लेना है जिसे मौली कहा जाता है। स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं लाल रंग का धागा, यही आपको लेना है और एक लोटा जल आपको लेकर चले जाना है महादेव के मंदिर में। सबसे पहले शिवलिंग पर जल का लोटा समर्पित करें। उसके बाद आप सभी को विशेष तौर पर गोल बत्ती का घी का दीपक लगाना है। विधि विधान से पूजन करने के बाद आप सभी को शिव मंदिर में सुंदर तरीके से बैठकर अपनी मनोकामना बोलते हुए, अपना नाम गोत्र बोलते हुए, जो भी आपके मन में बात है, जैसे विवाह की, संतान की, रोग कर्ज मुक्ति की, आप एक शिवलिंग के बराबर धागा तोड़ लीजिए। जो कलावा होता है ना, कच्चा सूत, वह आप तोड़ लीजिए। अपनी मनोकामना कहते कहते शिवलिंग पर चढ़ी हुई जो पहले से समर्पित की हुई बेलपत्र है वह थोड़ा सा धो लीजिए और उसकी सुंदर माला बना लीजिए। आप जानते होंगे गुरुजी ने यह कथा अपने आप में हाल ही में यह उपाय बताया है अपनी कथा में, मैंने वीडियो के माध्यम से करके भी बताया है। ऐसे में आप कोई भी वस्तु महादेव को समर्पित करते हैं ना, माँ गौरा प्रसन्न होती है, क्योंकि माला है, माला जो है इस दिन जैसे सुहाग की सामग्री या माला या कोई भी श्रृंगार करने वाली वस्तु का अपना महत्व है। अगर महादेव का अगर आप श्रृंगार बेलपत्र की जो है माला से कर देते हैं तो आपके वैवाहिक अड़चन दूर हो जाती है, संतान सुख मिलता है, जीवन की हर कष्ट बाधा से आपको मुक्ति मिलना आरंभ हो जाती है। जीवन में हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, कष्ट कर्ज से प्रभावित हैं, तो इस विशेष तीज के दिन आप महादेव को अपनी मनोकामना की धागे में लपेटी हुई बेलपत्र की माला समर्पित कर कर देखिए, भाग्य खुल जाएगा। कोई मनगढ़ंत उपाय तो वीडियो में मैं बताऊंगी नहीं, आप जानते होंगे, भले ही मेरे व्यूज़ कम आए कोई दिक्कत की बात नहीं, मेरा कर्म है, मेरा धर्म है, धर्म ध्वजा को आगे फहराना और गुरुजी की हर एक बात आप सभी तक पहुंचाना। ऐसे में बाधा लग रही हो, संकट से ग्रस्त हो, जीवन में हार रहे हो, तो आप सभी को आवश्यक रूप से विशेष तौर पर जीवन में समृद्धि, खुशियां, बरकत के लिए विशेष तौर पर यह कार्य कर लेना चाहिए। जो प्रथम में मैंने दो सरल कार्य बताए वह कर सकते हैं। यह बेलपत्र की माला वाला उपाय है, यह कर सकते हैं, लाभ मिलेगा, भाग्य खुल जाएंगे, आने वाली विपदा दूर हो जाएगी, कष्ट संकट पीड़ा से मुक्ति मिल जाएगी। इसके बाद बात कर लेते हैं एक सर्वश्रेष्ठ परीक्षा, नौकरी, संतान, रोग, कर्ज मुक्ति के श्रेष्ठ उपाय की, जिसमें गुरुजी कहते हैं आपके घर के आसपास अगर नंदी महाराज आपको घूमते हुए दिखाई देना तो आपको बुधवार जब भी पड़े, सावन का बुधवार है, तीज का सुंदर दिन है, आपको एक बेलपत्र लेनी है, हरा मूंग और गुड़ का टुकड़ा, सभी चीज़ों का संबंध बुध ग्रह से होता है। आपको अपने हाथ की हथेली में लेना है और नंदी बाबा अर्थात बैल को कहीं आसपास हो तो उसे खिला दीजिए। किसी अवस्था में बैल नहीं मिल जाते हैं तो आप सभी यह करें कि विशेष तौर पर आप किसी भी गौवंश, गौ माता को भी खिला सकते हैं, इसका भी अद्भुत लाभ है। चारा इस दिन गौ माता को खिला सकते हैं। साथ ही हरी चूड़ियाँ, कोई किन्नर आपको दिख जाए, क्योंकि महादेव द्वारा प्रदत्त है, सभी चीज़ें उनकी बनावट है, तो किन्नर को हरे रंग की चूड़ी देना, सुहाग की सामग्री दान करना गुरुजी ने बताया है, भाग्य खोलने वाला होता है। यह कार्य भी आप कर सकते हैं। साथ के साथ सावन का महीना है, गुरुजी ने कहा है हमें 108 चीज़ें कोई भी शिवलिंग पर चढ़ानी है, तो क्यों ना आप इस दिन नमः शिवाय ओम कहते हुए घर के ही मंदिर में हरा मूंग समर्पित कर देते हैं तो भाग्य खुल जाते हैं, रोग कष्ट संकट पीड़ा से मुक्ति मिल जाती है। जीवन में हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, संकट में घिरे हुए हैं, तो इस सावन महीने की विशेष तीज पर 108 हरे मूंग शिवलिंग पर चढ़ा कर देखिए, भाग्य खुल जाएंगे। इस दिन आप हरे मूंग की एक कटोरी दान भी देकर आ सकते हैं किसी मंदिर या देवालय में। इस तरह से आपको सुंदर कार्य करना है। सुंदर फूल पत्तियों से महादेव माता गौरी का श्रृंगार करें, उन्हें यह सभी चीज़ें समर्पित करें, भाग्य खुलेंगे, दुर्भाग्य दूर होगा। इससे पहले भी मैं वीडियो अपलोड कर चुकी हूँ, 2-3 वीडियो अपलोड की हुई हैं जो कि पहले से ही बहुत पुरानी हैं, जो कि आपके काम आएंगी। आपको उन्हें देखना चाहिए, लाभ उठाना चाहिए। यह दिन कोई साधारण नहीं है। यह दिन आप सुंदर अवस्था में तैयार होए, लहरिया की साड़ी सूट पहने, कुंवारी लड़कियां भी इस दिन माता गौरी और महादेव का संयुक्त रूप से मिट्टी के शिवलिंग बनाकर पूजन करती हैं, तो अपने आप में सब कुछ आप जो चाहेंगे प्राप्त कर लेंगे। जीवन में हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, कष्ट कर्ज से घिरे हुए हैं, तो आप सभी को सावन महीने की विशेष तिथियों का खूब लाभ उठाना है, भाग्य की रेखाओं को चमकाना है, दुख दरिद्रता को दूर करना है। वीडियो कैसा लगा बताइएगा जरूर। आपकी मंगल कामनाओं के साथ यह वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं।